नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में राष्ट्रपति शासन लगाने की गुहार, राज्यपाल को लिखी चिट्ठी। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री raghuvar Das ने राज्यपाल रमेश बैस से Jharkhand में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की है। उन्होंने राज्यपाल को लिखे पत्र में कहा है कि राज्य में कानून व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन लोगों और अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं को केंद्रीय एजेंसियों के खिलाफ सड़क पर उतारने के लिए उकसा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि राज्य के मुख्यमंत्री का यह कृत्य असंवैधानिक है। हेमंत सोरेन राज्य में आतंक का शासन स्थापित करना चाहते हैं, इसलिए राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाया जाना चाहिए। वहीं Jharkhand में सत्तारूढ़ संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन ने सूबे में केंद्रीय एजेंसियों की मदद से हेमंत सोरेन सरकार गिराने की कथित कोशिश का आरोप लगाते हुए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से दखल देने की मांग की है। बता दें, संप्रग ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को इस बारे में एक पत्र भी लिखा है। संप्रग ने इस पत्र में भाजपा पर चुनी हुई गठबंधन सरकार को गिराने की साजिश रचने का आरोप लगाया है। Jharkhand में रोजगार के लिए ट्विटर वार, सरकार पर युवाओं ने साधा निशाना। Jharkhand के बेरोजगार युवाओं ने ट्विटर अभियान चलाया, जिसमें पाँच लाख से अधिक ट्वीट किए गए। हैशटैग के साथ जेएसएससी परीक्षा में पाँच वर्ष की छूट पर तीन लाख से अधिक ट्वीट किए गए। यह अभी भी जारी है। युवाओं का कहना था कि Hemant सरकार के तीन वर्ष होने को है और सरकार रोजगार के नाम पर सिर्फ घोषणा और आश्वासन ही दे रही है। सरकार तीन वर्ष में न एक ठोस स्थानीय नीति न नियोजन नीति बना पाई है। इसकी वजह से लाखों पद रिक्त पड़े हैं। सुप्रीम कोर्ट से हेमंत सोरेन को राहत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने हेमंत सोरेन को लीज आवंटन और उनके भाई बसंत सोरेन के कारोबारियों द्वारा सेल कंपनी में निवेश को लेकर Jharkhand हाईकोर्ट में दाखिल याचिकाओं को सुनवाई योग्य नहीं माना। Chief justice U U Lalit, justice Ravindra Bhat और जस्टिस सुधांशु धूलिया की पीठ ने फैसला सुनाते हुए Jharkhand हाईकोर्ट के उस आदेश को भी निरस्त कर दिया जिसमें दोनों याचिकाओं को सुनवाई योग्य माना था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि याचिकाएं निराधार और राजनीति से प्रेषित है। इसमें जो आरोप लगाए गए हैं उसमें कोई वैधानिक साक्ष्य नहीं है, सिर्फ आरोप लगाया गया है। ऐसे में याचिका को सुनवाई के लिए स्वीकार नहीं किया जा सकता। Jharkhand के 1650 जमादार नहीं बन पा रहे दरोगा। Jharkhand में सीमित परीक्षा नहीं होना अब तक सहायक अवर निरीक्षक से दरोगा में प्रोन्नति में बाधा बना हुआ है। छह साल में करीब 400 से अधिक जमादार ऐसे हैं जो बिना दरोगा बने ही सेवानिवृत्त हो गए। राज्य में करीब 1650 जमादार प्रोन्नति का इंतजार कर रहे हैं। बता दें, वर्ष 2016 में अंतिम बार प्रोन्नति मिली थी, जिसके बाद राज्य में सीमित परीक्षा के चलते जमादारों की प्रोन्नति बाधित हुई है। सीमित परीक्षा के प्राविधान को समाप्त करने संबंधित पुलिस मुख्यालय की अनुशंसा पर राज्य सरकार की भी मुहर लगी थी, लेकिन अब तक इससे संबंधित अधिसूचना जारी नहीं हो सकी है।
बाबूलाल मरांडी ने कहा, Hemant सरकार को हटाने तक चलेगा आंदोलन। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि तीन वर्ष से Jharkhand का विकास नहीं बल्कि विनाश हुआ है, चारों ओर लूट मची हुई है। इस सरकार को हटाने तक Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ आंदोलन जारी रहेगा। यह बातें उन्होंने सोमवार को गांडे में पत्रकारों से कही। वह झामुमो के गढ़ गांडे से शुरू Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ आंदोलन को लेकर निकाली गई जन आक्रोश रैली में शामिल होने पहुंचे थे। बाबूलाल ने कहा है कि भाजपा मध्यावधि चुनाव को तत्पर नहीं है, लेकिन इस भ्रष्ट सरकार को सत्ता में नहीं रहने दिया जाएगा। भ्रष्ट सरकार को हटाने तक भाजपा का राज्य भर में आंदोलन जारी रहेगा। मुख्यमंत्री को दूसरा समन भेजने की तैयारी में ईडी। अवैध खनन मामले में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को अगले सप्ताह दूसरा समन जारी हो सकता है। सूत्रों के मुताबिक सीएम के टाइम पिटीशन पर मंथन के बाद ईडी के आला अधिकारियों ने अगले सप्ताह दूसरा समन जारी करने की तैयारी कर ली है। दरअसल मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को ईडी ने पहला नोटिस एक नवंबर को भेजा था। उन्हें तीन नवंबर को ईडी दफ्तर बुलाया गया था, लेकिन तीन नवंबर को मुख्यमंत्री की तरफ से स्थापना दिवस समेत अन्य कार्यक्रमों में व्यस्तता का हवाला देते हुए ईडी से तीन हफ्ते का समय मांगा गया था। लेकिन सूत्रों के मुताबिक ईडी की ओर से मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के तीन हफ्ते का समय मिलना मुश्किल है। सबसे खास बात यह है कि एक नवंबर को जब ईडी की ओर से मुख्यमंत्री के नाम समन जारी हुआ था, उसी दिन से Jharkhand की राजनीति में खलबली मची हुई है। बता दें, तीन नवंबर को खुद मुख्यमंत्री अपने आवास के बाहर झामुमो कार्यकर्ताओं से मुखातिब हुए थे और स्पष्ट शब्दों में कहा था। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का समर्थन करेगी आजसू पार्टी। सोमवार को आजसू के राज्य के सभी 24 जिलों में कार्य समिति की बैठक हुई। हर जिले में आयोजित कार्य समिति की बैठक में जहां स्थानीय समस्या पर चर्चा हुई, वहीं Jharkhand एवं झारखंडियों की बेहतरी और उत्थान के लिए राज्य सरकार से स्थानीयता को आधार बनाते हुए अविलंब नियोजन नीति लगाने की मांग की गई। पार्टी ने ग्यारह नवंबर को बुलाई गई विशेष सत्र को राजनीति मजबूती बताते हुए कहा है कि सरकार उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीयता विधेयक पारित करने जा रही है, जिसका आजसू पार्टी समर्थन करेगी। साथ ही साथ स्थानीयता का निर्धारण भी नियोजन का आधार बने, इसे लेकर आजसू का संघर्ष जारी रहेगा। चुनाव आयोग ने कहा, राज्यपाल ने अयोग्यता के मुद्दे पर दूसरी राय नहीं मांगी। चुनाव आयोग ने सोमवार को Jharkhand के cm Hemant सोरेन को सूचित किया कि राज्यपाल रमेश बैस ने उन्हें अयोग्य ठहराने के मामले में दूसरी राय नहीं मांगी है। सूत्रों ने बताया है कि आयोग ने सोरेन को एक पत्र भेजा है, जिसमें कहा गया है कि उसे राज्यपाल की ओर से ऐसा कोई संदेश नहीं मिला है। इस पर प्रतिक्रिया देते हुए सोरेन के कार्यालय ने कहा, मुख्यमंत्री कहते रहे हैं कि राज्य की छवि खराब करने और संवैधानिक प्राधिकारियों और अन्य तरीकों का इस्तेमाल कर राजनीतिक अशांति पैदा करने के लिए एक बड़ी राजनीतिक साजिश रची जा रही है। कार्यालय ने कहा, इसी का आज का पत्र इन चिंताओं को जायज ठहराता है।
स्वास्थ्य सहायिका का मोराबादी मैदान में महाजुटान। राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में सोमवार को स्वास्थ्य विभाग की सहायिका जुटी। हजारों की संख्या में सहायिका बहनें जुटी और प्रदर्शन किया। सहायिका का राजभवन तक मार्च निकालने की भी योजना है। यह मार्च राजभवन पहुंचेगा। यहां सहायिका का प्रतिनिधिमंडल राजभवन में अपने ज्ञापन सौंपेगा। सहायिका बहनें मांगे करेंगे कि उन्हें राज्य सरकार के कर्मचारी के दर्जा मिले, साथ ही उनके वेतनमान में बढ़ोतरी की जाए। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग में काम कर रही सभी सहिया महज दो हजार रुपये प्रति माह पर काम कर रही है और उन्हें राज्य सरकार की कोई सुविधा भी नहीं मिलती। सभी सहिया की राज्य सरकार से मांग है कि उनके मानदेय में बढ़ोतरी की जाए और नियमानुसार उन्हें अठारह हजार न्यूनतम वेतन दिया जाए। स्वास्थ्य विभाग ने कहा है कि आज की रैली के बाद यदि सरकार उनकी मांगों को अनसुनी करती है तो आने वाले समय में वे आंदोलन और उग्र करेंगे। कांग्रेस नेता बंधु तिर्की का विवादित बयान। Jharkhand कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने सोमवार को पार्टी कार्यकर्ताओं से भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं को जरूरत पड़ने पर पीटने के लिए कहकर विवाद खड़ा कर दिया है। तिर्की यहां राजभवन के पास राज्य में सत्तारूढ़ संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन के धरने स्थल पर बोल रहे थे। यह धरने भाजपा के विरुद्ध और Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को प्रवर्तन निदेशालय के समन और कांग्रेस के दो विधायकों के खिलाफ आयकर विभाग की तलाशी के विरोध में दिया गया था। राष्ट्रपति के कार्यक्रम को छह आईएएस को मिली जिम्मेदारी। राज्य सरकार ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand स्थापना दिवस के अवसर पर दो दिवसीय चौदह और पंद्रह नवंबर को कार्यक्रम को लेकर छह आईएएस अधिकारियों की जिम्मेदारी सौंपी है। राष्ट्रपति Ranchi खूंटी भ्रमण के दौरान संबंधित विभागों, जिलों से समन्वय स्थापित करने और निर्धारित कार्यक्रम स्थलों पर आवश्यक तैयारी के लिए प्रोटोकॉल मैनुअल के तहत भारतीय प्रशासनिक सेवा के छह पदाधिकारियों को कार्य और दायित्व आवंटित किया गया है। इनमें पेयजल स्वच्छता सचिव मनीष रंजन शामिल हैं। dumka में नक्सली हमले का फरार आरोपी गिरफ्तार। वर्ष 2014 में Jharkhand में तीसरे चरण के चुनाव के समाप्ति के आधे घंटे बाद dumka जिले के शिकारीपाड़ा थाना क्षेत्र में मतदान करवाकर वापस लौट रहे मतदान पार्टी के बस को बम विस्फोट कर उड़ा। पाँच मतदान व पुलिस कर्मियों की हत्या और आठ कर्मियों को गंभीर रूप से घायल करने की नक्सली घटना के नामजद अभियुक्त राजकुमार भगत को पुलिस ने रामगढ़ थाना क्षेत्र से गिरफ्तार कर लिया है। एसडीपीओ नूर मुस्तफा अंसारी ने बताया है कि वर्ष 2014 में लोकसभा चुनाव के दौरान शिकारीपाड़ा में नक्सली हमला हुआ था, जिसमें एक अभियुक्त फरार चल रहा था। Jharkhand चिकित्सा एवं जन स्वास्थ्य कर्मचारी संघ के सीआरएस टीम को सौंपा मांग पत्र। स्वास्थ्य कार्यक्रमों की समीक्षा के लिए छह दिवसीय दौरे पर आई केंद्रीय सीआरएस टीम की प्रमुख डॉक्टर जोया अजी रजिया से Jharkhand चिकित्सा एवं जन स्वास्थ्य कर्मचारी संघ के जिला अध्यक्ष मनोज कुमार मिश्र और संयुक्त सचिव संजीव कुमार मिश्र ने केंद्रीय समिति के प्रमुख सहित अन्य सदस्यों को पुष्प गुच्छा देकर अभिनंदन किया।
संघ ने एक पत्र सौंपकर बाईस सौ ग्यारह शीर्ष के कर्मचारियों को फरवरी 2022 से लंबित वेतन भुगतान कराने और एनएचएम के तहत अनुबंध पर नियुक्त कर्मचारियों को अनुभव भत्ता भुगतान करने की मांग की। समिति के सदस्यों ने गंभीरतापूर्वक संगठन के प्रतिनिधिमंडल से बातें सुना और इस बात को अपने बैठक में रखते हुए केंद्र सरकार के समक्ष कर्मचारियों की इन समस्याओं को रखने का आश्वासन दिया है। वायुसेना की टीम ने गुमला उपायुक्त से की मुलाकात। देश की वायु सीमा की प्रहरी सेना में उत्कृष्ट रोजगार के अवसर उपलब्ध है। गुमला के युवाओं को इसकी पूर्ण जानकारी देने के उद्देश्य से वायुसेना की टीम ने उपायुक्त सुशांत गौरव से मुलाकात की। अनुमंडल पदाधिकारी रवि जैन ने बताया कि इस बार पुरुषों के साथ महिलाओं के लिए भी भर्ती अभियान चलेगा। उन्होंने बताया है कि भर्ती के लिए वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन किया जा सकता है। उपायुक्त सुशांत गौरव ने अधिक से अधिक युवाओं को इस अवसर का फायदा उठाने की अपील की है। उल्लेखनीय है कि अग्निवीर योजना से सेना में भर्ती होने के लिए सात नवंबर से तेईस नवंबर तक ऑनलाइन फॉर्म भरने की तिथि निर्धारित है। जैक Jharkhand के सौ स्कूल कॉलेज को मिलेगी प्रस्वीकृति। Jharkhand के सौ स्कूल कॉलेजों को प्रस्वीकृति मिलेगी। पैंतालीस हाई स्कूल, बीस इंटर कॉलेज, पाँच संस्कृत विद्यालय और तीस मदरसा ने प्रस्वीकृति के लिए 2015-16 से ही आवेदन किया था, लेकिन इन्हें प्रस्वीकृति नहीं दी जा सकी थी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की सहमति के बाद सोमवार को एक कमेटी का गठन कर दिया है। शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी है। गठित कमेटी प्रस्वीकृति के लिए आए आवेदनों की जांच करेगी। जो संस्थान प्रस्वीकृति के लिए तय मानकों पर खरा उतरेंगे उन्हें प्रस्वीकृति देने की अनुशंसा की जाएगी। जो खरा नहीं उतरेंगे उनके आवेदन को Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से लौटा दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट से राहत मिलने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बोले, सत्यमेव जयते। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ खनन पट्टा लीज और सेल कंपनी मामले को लेकर Jharkhand हाई कोर्ट में दर्ज पीआईएल को सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई योग्य नहीं माना है। सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने cm Hemant सोरेन को बड़ी राहत देते हुए ये फैसला सुनाया। इस फैसले के तुरंत बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया है, जिसमें लिखा, सत्यमेव जयते। बता दें कि याचिकाकर्ता शिवशंकर शर्मा द्वारा दाखिल पीआईएल को Jharkhand हाईकोर्ट ने सुनवाई योग्य माना था। हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ cm Hemant सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। सीएम का पक्ष रख रहे एडवोकेट जनरल राजीव रंजन ने बताया है कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में बताया कि शिवशंकर शर्मा का पीआईएल राजनीतिक से प्रेरित है, इसका कोई कानूनी आधार नहीं है।
आजसू पार्टी का आमरण अनशन तीसरे दिन खत्म। आजसू पार्टी का आमरण अनशन तीसरे दिन सोमवार को खत्म हो गया है। आठ सूत्री मांगों को लेकर आजसू पार्टी के बारह कार्यकर्ता आमरण अनशन पर थे। इनकी अधिकतर मांगें मान ली गई है। Ranchi जिला खनन पदाधिकारी संजीव कुमार, अपर समाहर्ता राम वृक्ष महतो, बुड्डू एसडीएम अजय कुमार साव, डीएसपी अजय कुमार ने जूस पिलाकर इनका अनशन तुड़वाया। दोनों पक्षों की ओर से हुई वार्ता में तय हुआ है कि डीएम तीन घंटे के अंदर चालान मुहैया कराएँगे और डंप बालू का वैध चालान लेकर बालू का परिचालन होगा। राष्ट्रपति के दामाद पहुँचे बोकारो के लुगुबुरु। देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के दामाद गणेश चंद्र हेम्ब्रम भी सोमवार की रात बोकारो के ललपनिया स्थित लुगुबुरु पहुँचे। उन्होंने टेंट सिटी का निरीक्षण किया। इस दौरान श्रद्धालुओं से मिलकर हालचाल जाना। इस पर श्रद्धालुओं ने यहां की व्यवस्था को लेकर संतुष्टि जताई। इनके साथ cm Hemant सोरेन के ससुर भी थे। सीएम के बहनोई और राष्ट्रपति के रिश्ते में चाचा सोमाय टुडू भी साथ थे। आठ नवंबर को cm Hemant सोरेन भी लुगुबुरु पहुंचेंगे। इसको लेकर सभी तैयारी पूरी कर ली गई है। बता दें, राष्ट्रपति के दामाद गणेश चंद्र हेम्ब्रम ने बातचीत में बताया है कि यहाँ हर साल आते हैं और लुगुबुरु के दर्शन करते हैं। यहाँ आकर बहुत अच्छा लगता है। Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ का आंदोलन जारी। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ का चरणबद्ध आंदोलन जारी है। आंदोलन के दूसरे चरण में सात से बारह नवंबर के बीच क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों को अपनी मांगों से संबंधित ज्ञापन सौंपने का कार्यक्रम निर्धारित है। इसी कड़ी में सोमवार को प्रदेश महासचिव राममूर्ति ठाकुर के नेतृत्व में सैकड़ों शिक्षक बोकारो विधायक बिरंची नारायण से मिला एवं उन्हें चार सूत्री मांगों के ज्ञापन सौंपते हुए उनसे समर्थन का आग्रह किया। बता दें, बोकारो विधायक ने शिक्षकों की मांगों को गंभीरतापूर्वक सुनने के बाद विधानसभा में आवाज उठाने का आश्वासन भी दिया है। गिरिडीह में दो माह का राशन नहीं मिलने से लाभुकों में आक्रोश। Jharkhand के गिरिडीह जिले के बगोदर प्रखंड में सितंबर और अक्टूबर महीने का गरीबों को मिलने वाला राशन का वितरण नहीं किया गया। इससे कार्डधारियों में आक्रोश है। इनका आक्रोश उस समय और बढ़ गया जब सोमवार को बंद पड़े एफसीआई गोदाम के समक्ष अनाज रिसीव करने वाले गोदाम संचालक नदारद दिखे। इस बाबत उप प्रमुख हरेंद्र सिंह ने गोदाम पहुंचकर मामले की जानकारी ली। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मिलने वाले सितंबर व अक्टूबर का राशन 10 नवंबर तक पंचायत और गांव के डीलरों के बीच वितरित किया जाना है, लेकिन अब तक गोदाम के संचालक के द्वारा इसे लेकर कोई गंभीरता नहीं दिखाई जा रही है। रामरेखा धाम का होगा समुचित विकास। Ranchi से एक सौ पचासी किलोमीटर और सिमडेगा जिला मुख्यालय से करीब 26 किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित है पवित्र स्थान रामरेखा धाम। मान्यता के मुताबिक 14 साल के वनवास के दौरान भगवान श्री राम, माता सीता और लक्ष्मण यहाँ पधारे थे। यहाँ कुछ समय भी बिताए थे। अग्निकुंड, चरण पादुका, सीता चूल्हे, गुप्ता गंगा और आदि जैसे कुछ पुरातात्विक संरचनाओं का यहाँ पता चलता है। यहाँ कार्तिक पूर्णिमा पर हर साल एक मेला का आयोजन किया जाता है। इस मेले में विभिन्न राज्यों और सभी समुदाय के लोग यहाँ आते हैं और उनकी खुशी के लिए भगवान से प्रार्थना करते हैं। भारतीय वायुसेना में भर्ती के लिए तैयारी करे युवा। भारतीय वायुसेना में भर्ती के लिए युवा तैयारी शुरू कर दे। आवेदन फॉर्म भरने की तिथि तय हो गई है। गुमला के युवाओं को इसकी पूर्ण जानकारी देने के उद्देश्य से वायुसेना की टीम ने सोमवार को डीसी गुमला सुशांत गौरव से मुलाकात की। जानकारी हो कि अग्निवीर योजना से सेना में भर्ती होने के लिए सात नवंबर से तेईस नवंबर 2022 तक इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की तिथि निर्धारित है। इस संबंध में अनुमंडल पदाधिकारी गुमला रवि जैन ने जानकारी देते हुए बताया है कि इस बार पुरुषों के साथ साथ महिलाओं के लिए भी भर्ती अभियान चलेगा। पूर्वी सिंहभूम पहुँचे दीपक प्रकाश, 40 गांवों के ग्रामीणों को दिया भरोसा। पूर्वी सिंहभूम जिले के बरसोल अंतर्गत खेदुआ पंचायत के जयपुरा गांव हॉट मैदान में सोमवार को भारतीय जनता पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर दिनेशानंद गोस्वामी द्वारा विशाल जनसभा का आयोजन किया गया। जनसभा की अध्यक्षता मंडल अध्यक्ष आशीष मंडल ने की। जनसभा में मुख्य अतिथि के रूप में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश शामिल हुए। उन्होंने कहा है कि एक सिपाही की तरह आप सभी लोगों के साथ खड़ा हूं और आपकी समस्याओं का समाधान करने आया हूं। आपकी लड़ाई में भाजपा आपके साथ है। विशाल जनसभा प्रखंड क्षेत्र के गोहला मुंडा ओल्दा गांव में ग्लोबस स्पिरिट लिमिटेड कंपनी से निकलने वाले दुर्गंध धुआं को बंद करने, स्थानीय युवाओं को रोजगार देने, मजदूरों को न्यूनतम मजदूरी देने तथा अन्य समस्याओं को लेकर आयोजित की गई थी। कोडरमा से इंटर स्टेट बाइक चोर गिरोह का नौ आरोपी गिरफ्तार। कोडरमा जिला अंतर्गत डोमचांच थाना की पुलिस ने इंटर स्टेट बाइक चोर गिरोह का खुलासा किया है। इस मामले में पुलिस ने चोरी की नौ बाइक सहित नौ आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इस गिरोह का कनेक्शन बिहार के नवादा और जमुई से जुड़ा हुआ है। इस बात की जानकारी एसडीपीओ अशोक कुमार ने सोमवार को पत्रकारों को दी। जमशेदपुर में विपक्ष पर बरसे cm Hemant. पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत जमशेदपुर स्थित बिष्टुपुर के गोपाल मैदान में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के आयोजन में cm Hemant सोरेन ने शिरकत की। इस मौके पर जहां उन्होंने वर्तमान सरकार की उपलब्धियां को बताया, वहीं विपक्ष पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि आज विपक्ष राज्य के प्रखंडों में भ्रष्टाचार के नाम धरना प्रदर्शन कर रही है, लेकिन राज्य की जनता सब जानती है कि किस सरकार ने शासनकाल में भ्रष्टाचार बढ़ा। उन्होंने कहा कि हमने तो भ्रष्टाचार को खत्म करने का बीड़ा उठाया है, विपक्ष को अब रास नहीं आ रही तो इस सरकार पर ठीकरा फोड़ते हुए धरना प्रदर्शन कर लोगों को दिग्भ्रमित कर रही है। उन्होंने कहा है कि विपक्ष के पास लोग नहीं हैं और भाड़े पर लाकर धरना प्रदर्शन कर रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.